कोलकाता के आरजीकर हॉस्पिटल के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष करप्शन के मामले में अभी सीबीआई की कस्टडी में है। संदीप घोष को कोलकाता की विशेष अदालत ने मंगलवार को सीबीआई की कस्टडी में भेज दिया। तब से उनके दिन रात सीबीआई की कस्टडी में या यूं कहें कि जेल में ही कट रहे हैं। पहली रात तो काफी बेचैन रहे, उन्हें नींद नहीं आ रही थी, वो काफी घबराए हुए लगे। उन्होंने अपने लिए वेज खाने की डिमांड की थी, जिसे कि सीबीआई अधिकारियों की ओर से पूरा भी किया गया। आपको बता दें कि संदीप घोष को आठ दिनों की सीबीआई की हिरासत में भेज दिया गया है। संदीप घोष को राज्य के द्वारा संचालित कॉलेज में कथित वित्तीय अनियमितताओं के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। सीबीआई ने संदीप घोष को सोमवार के दिन गिरफ्तार किया था। सूत्रों के मुताबिक संदीप घोष को सीबीआई हिरासत में पहली रात सोने में काफी परेशानी हुई। वो काफी घबराए हुए दिखे। रात में अपने सेल में वो करवटें बदलते दिखे। पहली रात उन्होंने वेज खाना, उन्हें वेज खाना दिया गया और लगातार वेज खाना ही खा रहे हैं। सोमवार को अरेस्ट के तुरंत बाद संदीप घोष ने काली पूजा के व्रत का हवाला देते हुए शाकाहारी भोजन की फरमाइश की। सीबीआई ने उनका अनुरोध मान लिया और उन्हें शाकाहारी भोजन दिया गया। बाद में उसी रात डॉक्टरों की एक टीम ने घोष और तीन अन्य आरोपियों का मेडिकल टेस्ट किया। सूत्रों के मुताबिक वो कोलकाता के बेलियाघाट घाटा स्थित अपने आवास के पास एक बालाजी मंदिर अक्सर जाते रहते हैं। सूत्रों ने बताया कि गिरफ्तारी के बाद से ही संदीप घोष काफी घबराए हुए हैं। मंगलवार को जब उन्हें कोर्ट से ले जाया जा रहा था तो गुस्से से भरी भीड़ ने उन पर हमला करने की कोशिश भी की, उन्हें थप्पड़ भी जड़े। सीआरपीएफ और कोलकाता पुलिस की कड़ी सुरक्षा के बावजूद भीड़ में से एक शख्स घोष को थप्पड़ मारने में कामयाब हो गया। यह घटना उस वक्त हुई जब घोष को सीबीआई के वाहन में बिठाया जा रहा था। सूत्रों ने यह भी बताया है कि मंगलवार को कोर्ट से लौटने के बाद से ही संदीप घोष काफी चुप हैं। उन्हें आराम करने के लिए कुछ समय दिया गया था, लेकिन उनकी नींद बार-बार टूटती रही। बुधवार सुबह सीबीआई की ओर से पूछताछ शुरू करने से पहले उन्हें चाय, बिस्किट और नाश्ता दिया गया। बुधवार को तीन अधिकारियों ने सुबह से पूछताछ शुरू की और दोपहर के भोजन के बाद फिर से पूछताछ जारी रखी गई। सूत्रों ने बताया कि पूछताछ के दौरान संदीप घोष ने आरजीकर हॉस्पिटल में कथित वित्तीय अनियमितताओं में किसी भी तरह की संलिप्तता से साफ इनकार कर दिया है। यहां आपको बता दें कि संदीप घोष के खिलाफ वित्तीय अनियमितताओं के मामले के साथ-साथ पिछले महीने हॉस्पिटल कंपाउंड के अंदर ही आरजीकर कॉलेज की एक जूनियर रेजिडेंट डॉक्टर के साथ हुई बलात्कार और हत्या के मामले में भी जांच चल रही है। केंद्रीय जांच एजेंसी के अधिकारी इन दोनों मामलों में एक साथ जांच कर रहे हैं, जो कि अदालत द्वारा, द्वारा निर्देशित और अदालत की निगरानी में ही है। सीबीआई ने घोष की 10 दिन की रिमांड इस आधार पर मांगी थी कि वित्तीय अनियमितताओं से संबंधित ज्यादा जानकारी प्राप्त करने के लिए उनसे और ज्यादा पूछताछ करने की आवश्यकता है, लेकिन अदालत ने सीबीआई को 8 दिन की मंजूरी दी है। इस मामले में लगातार संदीप घोष से पूछताछ चल रही है, लेकिन कैसे उनकी रात कटी है सीबीआई कस्टडी में, इसके बारे में जानकारी सामने आई है। काफी परेशान लग रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आप इस बात पर भी गौर करें कि वो अपने रसूख के लिए जाने जाते हैं और ट्रेनी डॉक्टर की हत्या और rape मामले को जो छिपाने की कोशिश भी की गई थी वो किसी और ने नहीं, वो खुद संदीप घोष ने की थी। ये पूरी जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन के जरिए हमें लिखकर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। ऐसी ही बाकी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए News18 India के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।